दोस्तों, हमारे चैनल पर आप सभी का स्वागत है। इस चैनल पर स्वास्थ्य संबंधित बातें करते हैं। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि ऐसा मोटे अनाजों, Jwar, बाजरा, कुटकी, Kodo आदि में क्या है कि डॉक्टर लोगों को इनको अपने खाने में शामिल करने की सलाह देते हैं। मोटे अनाजों के फायदों को लेकर देश के शीर्ष मंचों से चर्चा हो रही है। संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा 2023 को अंतर्राष्ट्रीय mota anaj वर्ष घोषित किया गया है। मोटे अनाज को Millets यानी श्री अन्न के नाम से भी जाना जाता है। Jwar, बाजरा, रागी, कंगनी, China, Kodo, कुटकी, Kuttu आदि मोटे अनाज हैं। इनमें पोषक तत्वों की भरपूर मात्रा होती है। पुराने समय में इन अनाजों का इस्तेमाल दैनिक भोजन में किया जाता था। मोटे अनाज भारत की पर्यावरण परिस्थिति के अनुसार भी ज़्यादा अनुकूल हैं। ये प्रकृति के साथी हैं। इनकी पैदावार में धान या गेहूं के मुकाबले कम पानी की आवश्यकता होती है। एक किलो धान पैदा करने के लिए चार हज़ार लीटर पानी की आवश्यकता होती है, जबकि मोटे अनाज कम पानी में भी अच्छी पैदावार देते हैं। इनकी फसलों में केमिकल फर्टिलाइजर, यूरिया आदि की भी आवश्यकता नहीं होती। ये कम उपजाऊ भूमि में भी अच्छी पैदावार देते हैं। साथ ही इन फसलों की देखरेख के लिए किसानों को कम मेहनत करनी पड़ती है। मोटे अनाज को आकार के आधार पर दो कैटेगरी में रखा जाता है। बारीक श्रीअन्न, जिसमें Kodo, China, कंगनी, रागी, सावा, कुटकी आदि शामिल हैं। बाजरा Jwar मोटे दाने वाले श्री अन्न हैं। Jwar बाजरा में फूड fiber की प्रचुर मात्रा पाई जाती है। आइए दोस्तों, अब जानते हैं कि डॉक्टर इनको लोगों को अपने खाने में शामिल करने की सलाह क्यों देते हैं। मोटे अनाजों में उपस्थित fiber की मात्रा मनुष्य के पाचन को दुरुस्त रखती है। इनमें आयरन और कैल्शियम की मात्रा भी भरपूर मात्रा में पाई जाती है। जिन लोगों को दूध अपच की शिकायत रहती है, उन लोगों के लिए मोटे अनाज कैल्शियम पूर्ति में सहायक हो सकते हैं। जिनको ग्लूटेन एलर्जी होती है, उन्हें डॉक्टर द्वारा मोटे अनाज के सेवन की सलाह दी जाती है। मोटे अनाजों में विटामिन बी अच्छी मात्रा में मिलता है। बाजरा में बी थ्री यानी नियासिन विटामिन पाया जाता है। नियासिन शरीर से ट्राइग्लिसराइड्स को कम करने का काम करता है। ट्राइग्लिसराइड्स हार्ट अटैक के खतरों को बढ़ाते हैं। मोटे अनाजों के सेवन से शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा नियंत्रित रहती है। रागी और Jwar मधुमेह के रोगियों के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। ये शरीर में कार्बोहाइड्रेट्स के अवशोषण की गति को धीमा कर देते हैं। इन अनाजों का ग्लाइसेमिक इंडेक्स बहुत कम होता है। ग्लाइसेमिक इंडेक्स यह बताता है कि खाया गया भोजन कितनी जल्दी खून में शर्करा की मात्रा को बढ़ाता है, यानी शुगर की मात्रा को बढ़ाता है। मोटे अनाज टाइप टू मधुमेह रोगियों के लिए काफ़ी उपयोगी हैं क्योंकि इनका ग्लाइसेमिक इंडेक्स काफ़ी कम होता है। मोटे अनाजों के फ़ायदों को देखते हुए कहा जा सकता है कि ये सुपर फूड हैं। इनका प्रयोग मौसम अनुसार दैनिक भोजन में दलिया, खिचड़ी, रोटी आदि बनाकर किया जा सकता है। मोटे अनाजों के फ़ायदों को देखते हुए बाज़ार में इनकी मांग बढ़ रही है। मोटे अनाजों को अनेक उत्पाद बाज़ार में मौजूद हैं। चलिए दोस्तों, अब इनके फ़ायदों के बारे में जान लेते हैं। ये हड्डियों को मजबूत करते हैं, कैल्शियम की कमी से बचाव करते हैं, पाचन को दुरुस्त करने में मदद करते हैं, वज़न को कंट्रोल रखने में सहायक हैं, एनीमिया का खतरा कम होता है, डायबिटीज़ के रोगियों के लिए काफ़ी लाभकारी हैं, शरीर को गर्म रखते हैं और दिल के लिए भी अच्छे होते हैं। मोटे अनाजों के प्रमोशन के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हमेशा से आगे आते रहे हैं। कुछ समय पहले उन्होंने सांसदों के लिए आयोजित विशेष भोज में भी उन्होंने मोटे अनाज के सेवन की सलाह दी थी। इतना ही नहीं, मन की बात कार्यक्रम में उन्होंने Millets के प्रति लोगों को जागरूक करने का काम किया। सबसे खास बात यह कि उन्होंने भारत में आयोजित होने वाले जी ट्वेंटी की बैठकों में शामिल होने वाले मेहमानों को मोटे अनाजों से बने व्यंजन खिलाने का सुझाव दिया। और हाल ही में जो जी ट्वेंटी देशों के राष्ट्रीय अध्यक्ष हमारे देश में आए थे, उनके लिए भी उन्होंने खाने में बहुत सारे मोटे अनाजों के व्यंजन परोसने की सलाह दी थी। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर। जय हिंद, जय भारत।